नमस्ते जी, welcome to our YouTube channel divine soul fitness. आज मैं फिर लेकर आ गया हूँ एक मज़ेदार और डरावनी कहानी। ये कहानी भेजी है मुझे शुभम ने। चलिए सुनते हैं शुभम की कहानी, उन्हीं की जुबानी। दोस्तों, मेरा नाम शुभम है और मैं हिमाचल का रहने वाला हूँ। तो एक बार मैं घर वालों के किसी काम से एक गांव में गया था। उस गांव में मेरा एक दोस्त भी रहता था। तो मैंने सोचा कि अपना काम भी कर लूँगा और अपने दोस्त से भी मिल लूँगा। लेकिन जब मैं वहाँ पहुँचा तो मेरा काम किसी वजह से नहीं हो पाया, क्योंकि मुझे जिनसे मिलना था वो कहीं गए हुए थे और अगले दिन ही वापस आने वाले थे। वापस घर आने कोई फ़ायदा नहीं था, तो मैं अपने दोस्त के यहाँ चला गया, जो कि उसी गांव में रहता था। मेरा दोस्त मुझे देखकर काफ़ी खुश हो गया। आज मैं उसे घर ही रुकने वाला था और कल वापस अपना काम करके अपने घर चला जाता। उस दिन तो मैं और मेरा दोस्त गांव में आसपास घूमते रहे। फिर शाम को खाना खाकर हम सोने के लिए चले गए। पहले तो हम काफ़ी देर तक मूवी देखते रहे। इसके बाद मेरे दोस्त को नींद आने लगी तो वो सो गया। लेकिन मुझे अपने घर के अलावा किसी नई जगह पर जल्दी से नींद नहीं आती, तो काफ़ी रात तक तो मैं अपना फ़ोन चलाता रहा। फिर मुझे टॉयलेट लगा तो मैं टॉयलेट के लिए बाहर निकल गया। बाहर काफ़ी सर्दी थी और आसमान एकदम साफ़ था। चांद की रोशनी काफ़ी तेज़ थी, तो सब कुछ एकदम साफ़ चमक रहा था। पता नहीं क्यों मेरा मन बाहर घूमने को करने लगा। मेरे दोस्त के घर के पास में एक नदी भी पड़ती है, तो मैं उस तरफ चल पड़ा। चारों तरफ सन्नाटा था, तो मैंने टॉयलेट किया और एक बड़े से पत्थर पर बैठकर मौसम का मज़ा लेने लगा। नदी की दूसरी तरफ कुछ जानवर दिखे जिन्हें मैं देखने लगा। मैं उन जानवरों को देख ही रहा था, तभी मुझे नदी की उसी तरफ झाड़ियों में कुछ रोशनी दिखाई दी, जैसे किसी ने मशाल जला रखी हो। मैं हैरान हो गया, इस समय यहाँ पर कौन हो सकता है। जब वो रोशनी झाड़ियों से बाहर आने लगी तो जो जानवर वहाँ घूम रहे थे, अचानक उसमें भगदड़ मच गई और देखते ही देखते वो जानवर कहीं गायब हो गए। तभी मैंने देखा उन झाड़ियों में से मशाल हाथ में लिए एक आदमी बाहर निकला। उस आदमी ने एकदम सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे, जो ऊपर से नीचे तक एक जैसे थे, जैसे अरब में लोग कपड़े पहनते हैं। लेकिन उस आदमी की लंबाई बहुत ज़्यादा थी, शायद 10 से 11 फीट रही होगी। ये देखकर मैं हैरान हो गया और मुझे थोड़ा डर भी लगने लगा। ये डर तब और ज़्यादा बढ़ गया जब मैंने देखा उस झाड़ी में से उस आदमी की तरह और भी आदमी निकलने लगे। मैं जल्दी से उस पत्थर के पीछे छिप गया जिस पर मैं बैठा था।
हैरानी की बात यह थी कि उन सभी आदमियों की लंबाई बराबर थी और सभी आदमियों ने एक जैसे कपड़े पहन रखे थे और सबके हाथ में जलती हुई मशाल थी। वो लोग पता नहीं कहाँ से निकलते ही जा रहे थे और वो सब एक के पीछे एक लाइन लगाकर चल रहे थे। आपस में किसी भी तरह की कोई बात भी नहीं कर रहे थे। वो सब एकदम चुपचाप चल रहे थे। वो लोग साठ या सत्तर की संख्या में रहे होंगे। उनमें से किसी का भी चेहरा साफ नहीं दिख रहा था, जैसे कि उनका चेहरा हो ही ना हो। ये सब देखकर मैं डर से कांपने लगा। कांपते हुए मैं उनको पत्थर के पीछे से देख रहा था। फिर एक जगह जाकर वो लोग एक गोला बनाकर खड़े हो गए। अब मैं बुरी तरह से फंस गया था, क्योंकि इतनी रात को ऐसी वीरान जगह में कोई इंसान आ ही नहीं सकता था। मैं एकदम अकेला था और कोई मदद भी नहीं कर सकता था। फिर मैंने देखा वो लोग उसी सर्कल में गोल गोल घूमने लगे। वो लोग किसी दूसरी दुनिया के लग रहे थे, शायद वो कोई दूसरी शक्तियाँ थीं। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूँ। तभी अचानक वो लोग रुक गए और उनमें से एक आदमी हाथ उठाकर मेरी तरफ इशारा करने लगा। उन सब ने एक साथ मेरी तरफ देखा। अब तो मेरी आंखें डर से फटी की फटी रह गईं। मुझे लगा अब ये लोग मुझे नहीं छोड़ने वाले, शायद मुझे अपने साथ अपनी दुनिया में ले जाएंगे। मैं डर से रो रहा था। तभी वो लोग अचानक एक एक करके गायब होने लगे। अब वहाँ कोई नहीं था। ये देखकर मैं डर से बेहोश हो गया। शायद एक घंटे बाद मुझे होश आया होगा तो मैं जल्दी से अपने दोस्त के घर भागा और चुपचाप सो गया। सुबह जब मैं उठा तो ये सारी बातें मैंने अपने दोस्त को बताई तो उसने कहा, तू पागल है, इतनी रात को उस तरफ क्यों गया? वो लोग पिशाच थे, वो तो तेरी किस्मत अच्छी थी कि तू बच गया। गांव के कई लोगों ने उनको देखा है और कहते हैं कई लोगों को वो पिशाच मार भी चुके हैं। उसके बाद मैं अपने घर आ गया। आज भी वो घटना याद करके मैं डर जाता हूँ। तो ये थी शुभम की कहानी। आपको उनकी कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपकी भी ऐसी कोई कहानी है तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप, इंस्टा या फिर मुझे ईमेल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। बाकी इस तरह की और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।